पर वहीं पंजाब के मंतिरी ने भी कहा है। मुझे हसी आ रही है। अब इन लोगों के पास कोई मुद्दा नहीं है। सैनिकों को गाली देने के सिवा और कोई मुद्दा नहीं है। मुद्दा है इसका जवाब नहीं दे पाएं। कि जारखंड में कभी काउरेश के एंपी के घर रुप्या निकलता है 300-400 करोर। कभी उनके मंत्रीश के घर से निकल रहा है आलमगीर के घर से। यह पैसा इकठा करके मोधी को हराने के लिए यह पैसा इकठा हो रहा है या और कोई काम के लिए। तेजस्वी जादब जी पहले इसका जवाब दो कि पिछरों का आरक्षन क्यों समाप्त करना चाहते हो मुसल्मानों का बोट लेने के लिए आपकी जुबान क्यों नहीं खुल रही है अभी तक करनाटक की शरकार ने जो मुसल्मानों को बैक डूर से सबको OBC बनाया है किसका हक मारेगा क्या ये बिहार के जादब का हक नहीं मारेगा बिहार के अनपिछरों का हक नहीं मारेगा इसका जबाब दो जबाब दो फारुक अब्दुल्ला जो खुद चाहते हैं कि पाकिस्तान कह रहे हैं चूडियां पहन के थोड़े बैठी है उसके पास परमानु बम है फारुक साहिब भारत की सरकार जब भी मौका मिला है ऐसा मुहतोर जवाब दिया है अगर इस वार परमानु की धंकी आप तो लग रहा है कि पाकिस्तान के स्पोक्स परसन हो गया है अगर उसने धंकी दी जोगरफी में उसका नाम ढूंड़ने से नहीं मिलेगा क्यों भारत केवल हला नहीं करता कि हमारे पास परमानु है एक्सल लेता मैं तो कहा रहा हूं चुनाव में मोदी को हराने के लिए यह टुक्रे टुक्रे गैंग की सरकार ने इकठा की और यह मोदी को हराने का पूरे देश में एक साजीश चल रहा है उसी में जार्खंड जार्खंड से पैसा आता विहार और जार्खंड की शेकार यह पैसे के बल पे मोदी को हराना चाहते हैं जो जनवल के आगे यह धनवल फिका पड़े अच्छा यह दिल्ली में बंदमाकों के जो धंकिय देखे पहले शोहल नाम करका बैक्ति गुजरात में पकड़ाया उसने कबूला की भारत में हिंदू की हत्या की साजीश उसमें एक चैनल के माली सुदर्सन चैनल के मालिक सुरेश जोहान के नुपूर शर्मा ती राजा जैसे अनेक लोगों का नाम दिया क्या भारत के तमाम ये कांग्रेशी लालुजादा कौमनिस्ट इन लोगों की जुवान क्यों ने खुलती है क्या भारत को पाकिस्तान बनाना चाहते है क्या भारत में हिंदू को समाप्त करने की साजिश चल रही है अई ये लोग बोट के लालच में ऐसे लोगों को संडक्षन देते इस पर जुवान नहीं खुलता मेट येही समस्ता